Welcome to our YouTube channel civil general में। आज की वीडियो हम देखने वाले हैं with the help of calculator हम कोई भी इक्वेशंस कोई भी इक्वेशन जिसमें टू वेरिएबल्स हो थ्री वेरिएबल्स हो, उसको हम इजी तरीके से कैसे निकाल लें, जल्दी से जल्दी कैसे निकाल लें, इसका answer X Y Z variables जो रहता है उसका वैल्यू हम कैसे निकाल लें, क्योंकि उसको सम करने में काफ़ी ज़्यादा समय लगता है। उसीलिए आज की वीडियो हम देखने वाले हैं। यहाँ पे हमने टू इक्वेशंस लिया, variables equations, with the help of calculator हम इसे जल्दी से जल्दी बना लेंगे। जैसे कैलकुलेटर का मॉडल है, हम मैंने लिया है F X nine nine E X plus जो कैसियो का है, और इसको हम ऑन करते हैं। इसके बाद हम जाएंगे मोड में, मोड को क्लिक करेंगे, दे वहाँ पे दिखा रहा है फाइव नंबर में इक्वेशंस, इक्वेशन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे जब देख सकते हैं A X plus B X मतलब टू वेरिएबल वाला इक्वेशन इसमें डाल सकते हैं। हम वन क्लिक करेंगे, उसके बाद जाएंगे जो वैल्यू हमें गिवन है वो वैल्यू हम इसमें पुट करेंगे। कितना है first value, forty five, forty five equal to रखेंगे, उसके बाद इक्वल टू, उसके बाद है forty nine equal to, constant कितना है फोर्टी फोर, उसके बाद फिर से अगले इक्वेशन कितना है एटी एट एक्स, फिर से eighty eight plus sixty three है, सिक्सटी थ्री डालेंगे, फिर से कांस्टेंट कितना है वन जीरो एट। इतने के बाद हम इक्वल टू करेंगे, एक्स इक्वल टू वैल्यू आ जाएगा इतना है। इसको हम ये फ्रैक्शन में है, इसको हम पॉइंट में भी लिख सकते हैं, मतलब एक्स इक्वल टू हमें आ गया one point seven zero six, और फिर से इक्वल टू करेंगे तो हमें वाई का वैल्यू आ जाएगा। वाई का वैल्यू किस में आ रहा है, माइनस में, minus zero point six six eight. इसी के तरह एक और सम देखेंगे इसी वीडियो में, थ्री वेरिएबल्स का एक सम देखेंगे जिसमें थ्री वेरिएबल रहेगा, जैसे four x plus five Y minus six Z equal to forty four. एक और इक्वेशन लेंगे, eight x plus five Y minus eight Z equal to ninety eight. दो इक्वेशन यहाँ पे हम ले चुका है, एक और इक्वेशन यहाँ पे लेंगे जिसका होगा six x plus eight Y minus twelve Z equal to one zero four. अब इसमें से मुझे बोला जाएगा find the value of X Y and Z. तो हम क्या करेंगे, इसमें क्लिक करेंगे। अभी ये मेरा कैलकुलेटर सिंपल है, कुछ नहीं इसमें मैंने किया है, बस इसमें करना क्या है, मोड रखना, उसके बाद five equations and equation number two पे जाना, उसके बाद वैल्यू सब्स्टिट्यूट करना। पहले है four equal to five equal to Z कितना है माइनस सिक्स, सॉरी कितना है माइनस सिक्स जेड, क्या करेंगे माइनस सिक्स रखेंगे, minus six equal to constant कितना है फोर्टी फोर, फिर से इक्वल टू करेंगे, सेकेंड वाला वैल्यू सेम ऐसे ही पुट करेंगे, eight plus five minus eight equal to constant है नाइन्टी एट। थर्ड इक्वेशन का वैल्यू भी ऐसे पुट करेंगे, six eight minus Twelve z equal to one zero four equal to करेंगे। इसके बाद फिर से हम एक बार इक्वल टू करेंगे, यहाँ पे हमारा आ रहा है एक्स इक्वल टू कितना आ रहा है, जैसे आप देख सकते हो एक्स इक्वल टू हमें आ गया सिक्स। अब वाई, वाई इक्वल टू आ गया minus fourteen and Z equal to आ गया, जेड इक्वल टू ऐसे करके माइनस फिफ्टीन आ गया। तो इसमें ज़्यादा समय लगने वाले चीज़ में हम जल्दी से जल्दी कर देते हैं कैलकुलेटर की मदद से। Thank you.